एक मेंढक एक छोटे से तालाब में रहता था। तालाब के निकट बरगद का पेड़ था। पेड़ के नीचे एक चूहा रहता था। दोनों बहुत अच्छे मित्र थे और एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते थे। एक दिन गर्मियों के दोपहर में मेंढक ने चूहे को तालाब के ठंडे पानी में तैरने की सलाह दी। चूहे ने जवाब दिया, नहीं, मैं पानी में नहीं उतर सकता क्योंकि मुझे तैरना नहीं आता। मेंढक ने सुझाव दिया कि मैं तुम्हारे अगले पैरों को अपने पिछले पैरों से बांध लूंगा, तब तुम भी मेरे साथ तैर सकोगे। चूहे को मेंढक का सुझाव पसंद आया। वह बोला, हां, यह विचार अच्छा है। फिर दोनों ने रस्सी से अपने पैरों को बांधा और तालाब में कूद गए। मेंढक तैर सकता था, इसलिए वह तैरने का आनंद उठा रहा था। लेकिन चूहे का क्या हुआ? चूहे के कान, मुंह तथा नाक में पानी भर गया और दम घुटने के कारण वो मर गया। तैरने के पश्चात जब मेंढक पानी से बाहर आया तो मृत चूहा भी उसके साथ निकल आया। मेंढक ने चूहा का शरीर टटोला, उसे अनुभव हुआ कि चूहा मर चुका है। अभी तालाब के ऊपर उड़ते हुए एक बाज ने मृत चूहे को देखा। बाज नीचे की ओर गोता मारकर उतरा और चूहे को अपने पंजे में दबोच लिया। ऐसे में चूहे के साथ बंधक मेंढक भी ना बच पाया। सीख, कुछ भी करने से पहले अच्छी तरह सोच लेना चाहिए।